नमस्कृत आये मित्रो मैं डॉक्टर तन्वी सिंग अपने चैनल इटर्नल एड़ुसेंस क्लासेस पर आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे सभी संस्कृत मित्रों से अन्रोध है कि मेरे चैनल को जादा से जादा सस्क्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जादे से जादे लोगों तक मेरे वीडियो को पहुचाएं तो आज हम घटना चक्र का 1999 से लेकर अब तक का भासा विज्ञान का जितना भी प्रशन पुछा है, उनको हल करेंगे और उनकी व्याख्या को देखेंगे इसके माध्यम से ये होगा, कि आप अगर भासा विज्ञान नहीं भी पढ़े हैं, तो आपका भासा विज्ञान सम्मंदित कुछ कॉंसेट भी क्लियर होगा और आप ज़्यादे से प्रशनों को एक्जाम में आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, तो मेरे चैनल से बने रहिए, मैं एक के बाद एक नए टॉपिक ले कराऊंगी, उनको व्याख्या सहीत हल भी कराऊंगी, तो चलिए आज ज़्यादा समय ननस्ट करते हुए हम सीधे भास भासा विज्यान के अंतरगत अध्यन का छेत्र नहीं है, तो यहाँ पे सीधे साफ दिख रहा है कि काव्य ध्वनी निरूपर जो है, वो इसके अध्यन का छेत्र नहीं है, अर्थ परिवर्तन है, ध्वनी परिवर्तन है, पद विज्यान है, तो इसकी व्याख्या देख ले अगला प्रश्ण है भासा की कौन सी प्रकृती सत्य नहीं है तो पहले देख लेते हैं सत्य वाला भासा प्रतीकों की एक व्यवस्था है ये सत्य है प्रतेक समुदाय में भाशा एक होती है ये भी सत्य है भासा संबंदी प्रतीक या दिर्चिक होते है ये भी सही है लेकिन जिन प्रतीकों से भाशा का निर्माड होता है उन्हें वाक प्रतीक कहते हैं ये सही नहीं है हम इसक विकल भासा की प्रकृति है इसको देख लिजे इधम अंध तमह कृत्सनम जायते भुवन त्रयम यदी सब्दा ध्वयम जोतिरा संसारम न दिप्यते ठीक है इसको जरूर से आप नी कॉपी पे इसको आप नोट कर सकते हैं फिर से मैं पढ़ देती हूँ इधम अंध तमह कृत्सनम जायते भुवन त्रयम यदी सब्दा ध्वयम जोतिरा संसारम न दिप्यते अगला प्रशन है विचार जब धन्यात्मक होकर होठों पर प्रकट होती है तो वह भासा कहलाती है यह किसका विचार है तो यह प्लेटों क ठीक है इसकी व्याखिया देख लेते हैं विचार जब धन्यात्मक होठों पर प्रकट होती है तो वह भासा कहलाती है यह विचार प्लेटों का है अब हम भासा का उद्भवयम विकास से जितने भी प्रशन है उनको एक साथ देख लेते हैं देखिए नित्ता वसाने नत रा राज राज ननाद धक्का नव पंचवारम भासा की उत्पत्ती के सिध्धान्त का सूचक है यह है दिव्योत पत्ती का सिध्धान्त। फिर से पढ़ेते हैं नृत्या वसाने न! नट राज राजो ननाद धक्काम नव पंचवारम भासा की उत्पत्ती के सिधान्त का सूचक है। इसका आसर होगा दिव्योत पत्ती का सिधान्त इसकी व्याख्या देख लेते हैं। ताम विश्वरूपा पस्वो वदंती अर्थात देवों ने वाणी वाक भासा को उत्पन्द किया तथा सब प्राडी उसी को ही बोलते हैं अन्यमहतपूर तथे है निर्ड़ सिधान्द निर्ड़ सिधान्द को प्रतीक वाद, स्विकार वाद, संकेत सिधान्द और संकेत वाद कहा जाता है धन्यात्मक अनुकरण सिध्धांत इसके अन्य नाम है अनुकरण सिध्धांत अनुकरण मुलक्तावाद भोभोवाद शब्दानुकरण वाद तथा शब्दानुकरण मुलक्तावाद आधी हैं अंग्रेजी में इसे वोवो थियोरी अनोमोटो पोईक तथा अनोमोटो पोईटिक थियोरी या इयोईक थियोरी आधी कहते हैं। रेनन ने इस सिध्धान्द का विरोध वोवो थियोरी का मैक्स मुलर ने हसी उड़ाई। इंगित सिध्धांद इस सिध्धांद की और सरप्रथम संकेत करने का श्रे पॉलीनेशियन भासा के विद्वान डॉक्टर राय को है कुछ दिन बाद डार्विन ने भी चा असंबद भासाओं के तुलनात्मक अध्यन के आधार पर इसे प्रमारित किया था संपर्क सिध्धांद, कॉंटेक्ट थियोरी इस मत के प्रतिपादक जी रेवेज है जो मनोविज्ञान के विद्वान थे अगला प्रशन है भासा के धातु सिध्धांद के प्रतिपादक है तो इसका अंसर है Max Muller इसकी व्याख्या देख लेते हैं घातु सिध्धांद के प्रतिपादक प्लेटो है बाद में जर्मन विद्वान हैंस तथा उनके भी भाद Max Muller नहीं है इसे व्यवस्थित किया तो अगर आपशन में प्लेटो रहेगा तो आप पहले प्लेटो लगाएंगे अगर Plato नहीं रहेगा तो आप अगर Hans का नाम रहेगा तो वो भी लगा सकते हैं और Max Muller का नाम रहेगा तो उसे लगाएंगे तो मैं इसे फिर से पढ़ देती हूँ भासा के धातु सिधान्त के प्रतिपादक प्लेटो हैं धातु सिधान्त को अनुरण सिधान्त भी कहा जाता है बाद में जर्वन विद्वान हैस तथा उनके भी बाद Max Muller ने इसे विवस्थित किया इसी को डिंग डॉंग वाद या र सिधान्त के लिए करते हैं धातु सिधान्त का डिंग डांगवाद नाम का अधार है इस सिधान्त की अनुसार भासा मनुस्य की स्वभाविक प्रतिभा की देन है अगला प्रशन है यो हे हो सिधान्त का संबंध है भाशोत पत्ती से इसकी व्याक्या देख लेते हैं यो हे ह इसे परिहरन मुलक्तावाद भी कहा जाता है नियावर नामक प्रसिद्ध विद्वान्त इस सिधान्त के प्रतिपादक हैं तो पूछ देता है कि हो हो थियोरी के प्रतिपादक कौन है तो इनका नाम देख लीजिए नियावर है अगला प्रशन है भासा की उत्पत्ति विश् समन्वे सिधान्त के प्रवर तक भासा सास्त्री हैं कौन है तो ये हैं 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 इसकी व्याख्या देख लेते हैं यह समन्वे चार सिधान्तों का समन्वित रूप है पहला है अनुकरण सिधान्त दूसरा है आवेक सिधान्त तीसरा है प्रतीक सिधान्त और चोथा है उपच इसकी व्याख्या देख लेते हैं, मेपोल सिधान्त में मेपोल एक खंबा है, कुछ विद्वानों ने नाटक की उत्पत्ती में मेपोल नित्य से निश्चित किया है, पस्चमी देशों में मई का महिना बड़ा ही आनंद तथा उत्सो का होता है, उस महिने में एक अस्थान प पती इसी मेपोल से मानते हैं, अब हम ध्वनी परिवर्तन से जितने भी प्रशना हैं उनको देख लेते हैं, पहला प्रशना है ध्वनी परिवर्तन का सबसे प्रमुख कारण है, क्या कारण है, प्रेत्न लागव, इसकी व्याख्या देख लेते हैं, ध्वनी परिवर्तन का सरप्थम कारण है प्रयत्न लागों से तातपर है कि अधिक स्रम की अपिछा कम स्रम में काम चलाना यह मानो सुलब प्रविर्ती है जो भासा के छेत्र में भी अपना कारी करती है जैसे अस्थल से थल यह बहुत इंपॉर्टेंट है इसको ध्यान से देखते चलिएगा अस्थल से थल, मुकुट से मौूर, उपाध्याय से ज्जा पाकिस्तान से पाक, मास्टर सहाब से मास्साब इस प्रकार संशिप्ती करण भी प्रयत्न लागों है अब बलागात देख लेते हैं बलागात उचारण की वह मात्रा है जिससे किसी भासिक इकाई, ध्वनी अच्छर, शब्द, वाक्यांस, वाक्ये का उचारण किया जाता है तथा जो उचारण के लिए भीतर से आती हुई हवा की तिवरता एवं उचारण से संबद, मानस्पेशियों की द्रिड़ता पर निर्भर करती है इसी आधार पर बलागात के ये भेत किये गए हैं ध्वनी बलागात, इसको देखते चलिए ध्वनी बलागात, अच्छर बलागात, सब्द बलागात और वाक्य बलागात जैसे डाइरेक्टर से डिरेक्टर, फाइनेंस से फीनेंस, सरदार्जी से दार्जी, अनाज से नाज अब असिच्छा तथा अज्ञान असिच्छा तथा अज्ञान की कारण, ध्वनीयों में मात्रा भेद, लोप, सघोशी करण, अघोशी करण, अलपी करण तथा भ्रामक वित्पत्ति आदी अनेक परिवर्तन होते हैं अज्यान पराधारित मिथ्यासादिशी के कारण एक दस को एक आदस इसको देखते चलिए फिर से मैं इसको अंडरलाइन करती हूँ एक दस को एक आदस इडा को इंगला आदी कहा जाता है असिच्छा तथा अज्यान के कारण भ्रामक वित्पत्ति हो जाती है तथा चैम्सफोर्ड को चैम्सफोर्ड को चीलम फोड रिपोर्ट को रपट अगला प्रशन है ध्वनी परिवर्तन का सरप्रमुक कारण है तो ध्वनी परिवर्तन का सरप्रमुक कारण है प्रेत्न लागव ठीक है अगला है प्रेत्न लागव कारण है इसका किसका ध्वनी परिवर्तन का फिर है ध्वनी परिवर्तन का आभ्यंतर कारण है तो ध्वनी परिवर्तन का आभ्यंतर कारण है अनुकरण की अपूर्णता ठीक है इसकी व्याख्या हम देख लेते हैं ध्वनी परिवर्तन का आभ्यंतर कारण अनुकरण की अपूर्णता है इसकी अत्रिक्त अन्य आभ्यंतर कारण है प्रयत्न लागव, शिप्रभाशन, असिच्छा तथा अज्ञान इसको देखते चलते हैं लिपी दोस या लिपी की अपूर्णता विदेशी ध्वनियों का अभाव तो ये दसों आपको याद उने चाहिए फिर है बाहे कारण अर्थात व्यक्ति के परिवेश में नहीत ध्वनी परिवर्तन के कारण ये हैं भौगोलिक परिश्थितियां इसको मैं बता देती हूँ भौगोलिक परिश्थितियां एतिहासिक परिश्थितियां इस प्रकार ध्वनी परिवर्तन के उप्युक्त बारह कारण माने जाते हैं यह द्ट कारण अगला प्रश्चर अगला प्रश्चर लेंगे तो बड़े आज़ाद कर लेंगे तो बड़े आराम से इसको लगापाएंगे अगला प्रश्ण है ध्वनी परिवर्तन तो जिवार नर्तन है के बारे में आपका क्यामत है तो यह उक्ती जो है एकांगी है ठीक ध्वनी परिवर्तन तो जिवार नर्तन है यह उक्ती एकांगी है अगला प्रशन है सिंधू हिंदू में ध्वनी परिवर्तन का कारण है मतलब सिंधू से हिंदू हो गया है तो क्या हो जाएगा भौगोलिक इसकी व्याख्या देख लिजिए सिंधू से हिंदू में ध्वनी परिवर्तन का कारण बाहे कारण की अंतरगत भौगोलिक अन्यमत पूर्तत में देख लिजे साद्रिश्य, कुछ सब्द किसी दूसरे के साद्रिश्य के कारण अपनी ध्वनियों का परिवर्तन कर लेते हैं 35 के साद्रिश्य पर 37 में अनुनासिक्ता आ गई है, इसी प्रकार देहात से देहाती, शहर से शहराती आदी अगला प्रशन देखते हैं, अच्छा इसी में देख लेते हैं, वो साद्रिश्य था ये भौगोलिक है, भौगोलिक में देखिए, भौगोलिक परिस्थितियों के कारण भी ध्वनियों में परिवर्तन होता है इसको देखते चलिये तथा अधिक या कम विश्रित होना आदी भोगोलिक परिस्तितियों के कारण भी ध्वनियों में परिवर्तन हो जाता है अगला है उट का उष्ढ का उट ध्वनी परिवर्तन निम्लिखित में से कौन सा प्रकार है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है उश्र का उट ये जो है अनुनासिक्ता है इसकी व्याख्या देख लिजिए उश्र का उट में परिवर्तन अनुनासिक्ता है उश्र सब्द का अर्थ भी रिगवेद की प्राचिन रिचाओं में भैसा है किन्तु बाद में इसका वेभार छंडर का चांद भुरु का भ्राव, श्वास का साप, सर्प का साप, सथे का सांच, कूँप का कूँआ, यूक का जू, अश्रु का आसू, वक्र का बागा, वेटर का बेट, ठाए है जब किसी सब्द में न तो ध्वनी का आगम होता है नलोप, अपी तो शब्द में विद्दमान ध्वनिया परस्परस्थान बदल लेती है, तो यह विपर्याय कहलाता है, जैसे ससुर से सूसर हो गया, क्या हो गया, ससुर से सूसर, पागल से पगला, खन से नक, चहुपना से पहुचना, डेक्स से डेस्क, कहचरी से कचहरी, चिन का चिन, ब्राम्हन का ब्राम्हन, अमरूद का अरमूद, भजपुरी में, तमग का तमगा, ठीक है, फिर महराष्ट का मरहठा, मैं इसको फिर से उपर कर देती हूँ, महराष्ट का क्या हो रहा है, मरहठा हो रहा है, मुकलचा का मुचलका हो रहा है, वारांसी का बनारस, खुर्द का खुदरा, यह अविस्ता शब्द है, बफर, फार्सी शब्द है, इसका हो जाएगा, बरफ, का मतलब पंजाबी और लखनव का, लखनव का होगा नखलव, अगम के विप्रीत कीशी भी सब्द के आदी मद्धी या अंत में पहले से विद्मान ध्वनी का बाद में लिप्थ हो जाना लोप है जैसे सनेह से हो जाएगा नेह अनाज का हो जाएगा नाज अगर का होगा गर आहाता हाता अर घटक का रहट अफसाना का फसाना परिच्छा का परक सूची का सूई कोकिल का कोयल समशान का मसान भंडा गार का भंडार फलाहार का फरहार भ्रात्र जाय का भावज मौक्तिक का मोती कुंचिका का कुंजी आदी अगला प्रश्ण है कस्मात कारणात स्थल इती शब्द स्य थल इती उच्चारणम क्रियते तो इसका आंसर होगा आदी लोपस्य इसकी व्याख्या देख लिजिए बला घात उचारण सक्ति की वह मात्रा है जिससे किसी भाशिक इकाई ध्वनी अक्षर शब्द वाक्यांस वाक्य का उचारण कियाता है तथा जो उचारण के लिए भीतर से आती हुई हवा की तिवर्ता एवं उचारण से संबद मानस्पेशियों की द्रिड़ता पर निर्भ होता है इसी प्रकार इस थाली से थाली अस्थानक से थाना इसकंद से कंधा और इस फूर्ती से फूर्ती आदी अब हम देखेंगे अर्थ परिवर्तन पहला प्रशन है व्यंग प्रियोग इसमें से किसका कारण है तो ये जो है अर्थ परिवर्तन का कारण है इसकी व्याक् के द्वारा शब्दों के अर्थों का निश्चे और उनके परिवर्तन का विवेचन किया जाता है फ्रांसीसी विद्वान ब्रली ने अर्थ विकास की तीन दिसाएं मानी है अर्थ विकास अर्थ संकोच और अर्था देश अगला प्रशन है अर्थ संकोच का उधारन है प्रिग, सर्प, वरिक, विरिशब, आदित्य, दुहित्री, परवत, जलज, पंकज, विद्यार्थी, रदन, मंदिर, सबजी, संध्या, मीट, भारया, वेदना, सूर्य, घोडा, समास, संदर्व का प्रसंग, नामकरण, आदि, ठीक है, ये सब अर्थ संकोच की उधारण है, मैं इसको हाइलाइट कर दे रही हूँ, इसको आप याद कर लीजिए, हो सकता है, एक्जाम में इसी में से कोई शब्द दे दे और पूछ दे कि ये किसका उधारण है, तो इन्पोर्टन तो सर्शीज है, सर्शीज जो है, अर्थ संकोच का उधारण है, और बाकी जितने भ सर्शीज जो है, ये बहुत इंपोर्टन है, ये बार बार पूछ रहा है, प्रवीड उधारण है, प्रवीड जो है, ये अर्थ विस्तार का उधारण है, सर्शीज जो है, अर्थ संकोच का उधारण था, ठीक है, इसकी व्याक्या देख लीजिए, अब प्रवीड अर्थ हम दोग देख लेंगे मैं पहले हालेट कर दे रही हूँ फिर आप देखिए कुसल, गोष्ट, गवेशना तैल, स्रीगडेस, महराज पंडीत, कल, परसो, अभ्यास निपुड, आदी कण सिंग की अनुसार अर्था देश का उधारण है असूर, उष्ण, मौन, धूर्थ, सत, असत, आदी डॉक्टर भोलाना तिवारी की अनुसार गवार, जंगा, आकाश्वाणी तटस्थ, तिलांजली, खाट, खड़ी करना आदी फिर है अर्थोस्त कर्ष का उधारण अर्थोत कर्ष का उधारण अर्थ विस्तार का उधारण है तो हमको सबको अलग कर लेना है कि अर्थ संकोच का उधारण कौन सा है अर्था देश का उधारण कौन सा है अर्थ विस्तार का, अर्थोत कर्ष का तो कुछ-कुछ याद कर लेंगे तो आपको याद हो जाएगा तो इसमें से जो भी प्रश्न बनना होगा बड़े आराम से मिल जाएगा अर्थ विस्तार अस्यो उधारणम वर्तते तो इसमें से जो तैलम है ये अर्थ विस्तार का उधारण है फिर देवा नाम प्रियह अर्थ परिवर्तनम लभते संभ्यस्यार थे यह सभ्यता के परिपेच्च में प्रयुक्त किया राता है तो इसमें स्टार लगाया है हम इसकी सीधे व्याक्ख्या देख लेते हैं देवा नाम प्रियह असुरत था हिंदू शब्दों का अर्थ परिवर्तन भासा पर सांस्कृतिक प्रभाव का ही सूचक है यह अर्था देश है ठीक है तो इसको आप यात कर लिजे यह अर्था देश है अगला प्रशन है क्या अर्थ परिवर्तन का कारण ध्वनी परिवर्तन है तो इसका अंसर होगा कुछ-कुछ इसकी व्याख्या देख लेते हैं अर्थ परिवर्तन अर्थ विकास का कारण ध्वनी परिवर्तन कुछ-कुछ है भाषा के अध्यन से यह विदित होता है कि भाषा में प्रयुक्त शब्दों के अर्थों में भी उसी प्रकार परिवर्तन होता रहता है जिस प्रकार भाषा में प्रयुक्त ध्वनियों या पदों में होता है अब समीकरण से जो भी प्रशने उनको देख लेते हैं धर्म का धम रूप में परिवर्तन उदाहरण है किसका पस्च गामी समीकरण का इसकी व्याख्या देख लेते हैं धर्म का धम रूप में परिवर्तन पार्शोवर्ती पस्च गामी समीकरण है समीकरर दो प्रकार का होता है व्यंजन का और स्वर का आगे इन दोनों के ही दो दो भेध हो सकते हैं पूरो गामी आगे जाने वाला पस्च गामी पीछे जाने वाला इन में से प्रतेक के पार्शवर्ती और दूरवर्ती विभेध भी हो सकते हैं अन्य महत्पूर्ट तथ्य देख लेते हैं पार्शोवर्ती पुरोग्वामी समी करना। अब पुरोग्वामी विस्मी करन में देखते हैं जब प्रथम वेंजन जियों का त्यों रहता है और दूसरा परिवर्तित हो जाता है तो उसे पुरोग्वामी कहते हैं लंगूली का लंगूर, काक का काग और कंकड का कंगन आदी पस्च गामी विस्मी करन इसमें प्रथम वेंजन में विकार होता है नवनीत का लयनू, दरिद्र का दलिद्दर, मुकुट का मौूर, नुपूर का नेूर और मुकुल का बऊूर ठीक है धर्म का धम होना इसका उधारण है ये समी करन का उधारण है अगला प्रशन है आकरिती मुलक वर्गी करन से जो प्रशन है उनको हम देख लेते हैं भासाओं का आकरिती मुलक वर्गी करन विश्यक कौन सा विकल्प सही है तो ये विकल्प सही है अयोगात्मक असलिष्ट, सलिष्ट, प्रसलिष्ट अयोगात्मक, असलिष्ट, सलिष्ट, प्रसलिष्ट इसकी व्याख्या देख लेते हैं भासाओं का आकरिती मूलक वर्गी करण के आधार पर भासाओं को सरप्रतम दो भागों में विभक्त किया गया है अयोगात्मक, योगात्मक अर्थ तत्व प्रकृति के साथ रूप तत्व प्रत्य के योग की शैली की आधार पर योगात्मक भाशाओं को पुनह तीन भागों में विभक्ति की आता है असलिष्ट या प्रत्य प्रधान दूसरा है सलिष्ट या विभक्ति प्रधान और तीसरा है प्रसलिष्ट या समास प्रधान इस प्रकार आयोगात्मक का एक तथा योगात्मक के तीन भीदों को जोड़ कर आकृति मुलक वर्गी करण के आधार पर विश्व की भासाओं को क चार वर्गों में विभाजित किया जाता है ठीक है। ईयोगात्मक इसको निर्वय व्यास प्रधान असलिष्ट प्रत्यय प्रधान तो तो ध्वन्यात्मक जो है नहीं है रूपात्मक पदात्मक और रचनात्मक है व्याख्या देख लेते हैं भासा के आकरिती मूलक वर्गी करण में ध्वन्यात्मक वर्णित नहीं है रूप ततो के कारण आकरिती मूलक वर्गी करण का दूसरा नाम रूप आत्मक वर्गी करण है पद रचना तथा वाग के रचना भी आकरिती के अतह इसी वर्गी करण को पदात्मक या वाग के मूलक भी कह दिया जाता है। अगला प्रशन देख लेते हैं अच्छा इसी में देख रहे हैं प्रसलिष्ट योगात्मक के दो भेद हैं पूरु प्रसलिष्ट चेरोकी तथा ग्रीनलेंड की भासा और आंसिक प्रसलिष्ट बास्क भाशा आदी असलिष्ट योगात्मक के पाँच भेद होते हैं पहला है पूरह प्रत्य संयोगी दक्षडी अफ्रिकी के बंतु भाषा परिवार की भासाएं इनका उधारण है दूसरा है परप्रत्य संयोगी इस वर्ग की भासाओं में यूराल, अल्टाई तथा द्रविड भासा परिवार आते हैं तीसरा है मध्य प्रत्य संयोगी भारत की मुंडा भाषा परिवार की संथाली भाषा इसी वर्ग की है। इसकी व्याख्या हम देख चुके हैं। अब हम लोग भारोपी भासा से जो भी प्रश्न है उनको देख लेते हैं। मध्य कालीन आरे भासा नास्ती तो इसका अंसर है बांगला। मध्य कालीन आरे भासा बांगला नहीं है। बंगला भासा का वर्णन आधुनिक भारती आरे भासा के अंतरगत है। आधुनिक भारती आरे भासा निम्न हैं। बिहारी, बंगला, उडिया, असमिया, पुर्वी, हिंदी, मराठी, पहारी, सिंधी, लहदा, पंजाबी, पस्चिमी, हिंदी, गुजराती और राजस्थानी। अगला प्रश्ण है प्राचीन तमा भारती आरे भासा अस्ती। ये है वैदिक संस्कृतम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। प्राचीन तम भारती आरे भासा वैदिक संस्कृत है भारती उप्षाखा की सर्वप्राचीन उपलब्द भासा वैदिक या वैदिक संस्कृत है इरानी उप्षाखा की सर्वप्राचीन उपलब्द भासा अविस्ता है अगला प्रशन है लिखित भासा स्वरू पेशू प्र प्राचीन तमम मस्ती तो है इसका आंसर वैदिक संस्कृतम इसकी व्याख्या देख लिजिए लिखित भासा के रूप में सरव प्राचीन भासा वैदिक या वैदिक संस्कृत है विद्वानों का विचार है कि वैदिक भासा का जो रूप हमें आज वैदिक साहित विशेस तह अगला प्रश्ण है तुखारी तो खारी शाखा का पता कब लगा तो इसका अंसर है बीसवी शताब्दी में इसकी व्याख्या देख लेते हैं तुखारी का पता बीसवी शताब्दी में लगा हित्ती साखा की भाती ही तुखारी या तुखारी शाखा का पता भी बीसवी सताब्दी के आरम में ही लगा है इसका छेत्रमध देशिया में सातवी शताबदी स्वी पूर से दूसरी सताबदी स्वी पूर तक था इसमें बहुत सी पांडू लिपी प्राप्त हुई है जिनकी लिपी प्राचीन भारती लिपी है अगला प्रश्ण है अधो लिखी तेशु का भासा केंटुम वर्गे नहीं आयाती तो इसका आंसर होगा रूसी इसकी व्याख्या देख लेते हैं तो clear हो जाएगा तो इसकी व्याख्या देख लेते हैं केंटुम वर्ग में रूसी भासा नहीं आती है भारतिय केंटुम वर् इसको अब देख लिजिए, मैं इसको फिर पढ़ दूँगी, देखिए, लेटिन, फ्रेंच, लेटिन, केंटुम, ग्रीक, हैक्टोन, इटैलियन, केंटो, इटैलियन, गैलिक, तोखारी, कंत, फ्रेंच, कैंत, गैलिक, क्यूड, जर्मनिक, हुंद, भारतिय सतम वर्ग की मु इसको आप देख लिजेगा, थोड़ा सा, इसकी प्रनौशेशन में थोड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन आप इसको देख सकते हैं, तो इसको कहीं एक जगलिक के याद कर लीजे, इसमें से एक प्रशन बनी जाता है, इरानी भासा से प्रशन देखते हैं, अवेस्ता भासा है अवेस्ता कैसी भासा है, इरानी, इसकी व्याख्या देख लेते हैं, अवेस्ता भासा इरानी है, पुर्वी इरानी या अवेस्ता, इसका प्रतिनी साहित अवेस्ता ग्रंथी है, यह पारसियों का धर्म ग्रंथ है, इसकी रचैता जर्थृष्ट है, इसकी भासा को भी अगला प्रश्ण में अविस्ता भारोपिय परिवारस से कया शाखाया संबधु अस्ती तो इसका आंसर है भारत इराणी शाखा इसकी व्याख्या देखते हैं अब अब हम ध्वनी विञ्ञान से प्रश्णों को देखेंगे भासा विज्ञान की अनुसार स्वर के उच्चारण से संबद चार प्रकारों में कौन सा प्रकार नहीं है तो तनन नहीं है बाकि हम इसको व्याख्या देखेंगे तो हमें चीजें क्लेर जाएंगी कि ये पूछ क्या रहा है देखिए भासा विज्ञान के अनुसार स्वर के उचारण से संबद चार प्रकारों में से तनन नहीं है स्वरों का वर्गीकर्ण पांच आधरों पर किया जाता है अगला प्रशन है भासा विज्ञान में अग्र स्वरों के उचारण में जिवखा की चार कोटियों में कौनसी नहीं है तो निम्नोच नहीं है भासा विज्ञान में अग्र स्वरों के उचारण में जिवखा की चार कोटियों में निम्नोच नहीं है जिवखा की उच्च तम इस्थिति, जिवखा की उच्च मद्धिस्थिति, जिवखा की निम्नमद्धिस्थिति, जिवखा की निम्नतम इस्थिति इस प्रकार हिंदी ध्वनियों में से E, E, तथा A, अग्र स्वर, A, U, तथा U, पश्च स्वर, एवं A, मद्ध्य स्वर कहलाते हैं E से संकेतित स्वर है अग्र अगला प्रशन है भासा विज्ञान की अनुसार व्यंजनों के मूल चार प्रकारों में से कौन सा नहीं आता है तो निहिस्वासी नहीं आता है इसकी व्याख्या देख लेते हैं भासा विज्ञान के अनुसार वेंजनों का वर्गी करण आठ आधारों पर किया जा सकता है जिसमें इसपर्स, संघर्सी एवं नासिक के प्रमुख हैं और पार्श्विक, कमपन्जात, संघर्स हीन, सप्रवाह तथा उच्छित गौड हैं कटप हो जाते हैं कटप तो इसका आँसर होगा ग्रिम नियम इसकी व्याक्या देख लेते हैं गरिम नियम की अनुसार क्ढब क्या हो जाते हैं कटप मैं इसको हाईलाइट कर देती हूँ द्वनी नियम में सबसे प्रशित ग्रिम नियम है इसका वर्णन जर्मन विद्वान या कोब ग्रिम ने सन 1882 के लगभग अपने जर्मन भासा वियाकरण ग्रंत में किया था यह दोनी नियम दो भागों में विभक्त है, प्रथम वण परिवर्तन तथा द्विती वण परिवर्तन, यह प्रथम वण परिवर्तन ही वस्तुता ग्रिम नियम है अगला प्रश्ण है कह नियम्ह गदब इती वेंजनानी क्रमा नुसारेण कतप इती वेंजनेन परिवर्थते तो इसका आंसर है ग्रिमनियम कैन नियमेण गदब वर्णा कतप वर्ण रूपेण परिडंत मनती तो ग्रिमनियमें ये आप देख सकते हैं ग्रिम नियम में गदब वन कातप में परिवर्तित हो जाता है तो देखिए जो गदब है वो कातप में परिवर्तित हो गया गदब कातप में फिर कातप किसमें परिवर्तित हो ज़रा है ख, थ, फ, ठीक है ग्रिम ग्रासमैन एवं वर्णर संबंदित हैं किससे ये तीनों लोग ध्वनी नियम से संबंदित हैं ग्रिम ग्रास्मैन एवं वर्णर ध्वनी नियमों से संबंदित हैं भासा विज्ञान में ध्वनी नियम से तात परे मानव भासा में प्रयूक्त ध्वनियों के परिवर्तन से संबद रखने वाला नियम अगला प्रशन है क्या ध्वनी परिवर्तन के लिए वर्नर ने ग्रिम नियम में सुधार किया है तो इसका आंसर है हाँ इसकी व्याख्या देख लेते हैं ध्वनी परिवर्तन के लिए वर्नर ने हां ग्रिम नियम में सुधार किया है जर्मनिक गाथी ने वियुदान या बिंदान तथा दावज आदी शब्दों में ब तथा द ध्वनिया ग्रिम नियम की अनुसार मूल भारोपिय भध से परिवर्तित ही हैं. अगला प्रशन है क्या ग्रिम नियम का त्रिभूज निम्नवत है तो आप इस त्रिभूज को देखिए कि ये सही है तो अगर आप देखेंगे तो ये गलत है बिलकुल गलत है तो इसका आंसर होगा B तो हमको सब इसका सही वाला त्रिभूज देखना चाहिए तो सही क्या यहाँ पे काखग यारल पाफ़ यह गलत ही है तो देखिए सही क्या होगा गदव काथप फिर खाथफ ठीक है अब देखिए ग्रिम नियम की अनुसार निम्न जर्मन थ्री का उच्च जर्मन में परिवर्थत रूप है क्या होगा ड्री डी आर इ आई ग्रिम नियम की अनुसार निम्न जर्मन थ्री का उच्च जर्मन में परिवर्थत रूप है ड्री इसकी अत्रिक्त बुक का बुच मेक का मैचिन डीप का थीफ गुड का गुट डव का टूब डीड का दैथ योग का जोख डीप का थीफ स्लिप का सीप का शीप फूट का देखिए इसको स्पैलिंग आप देखते चलिए ठीक है देखिए बीडवलो के पहले थी को देखो थी को क्या किया है मैं हालाइट करते चलती हूँ टीच आर डवली को कर दिया है डी आर एई फिर बी डवलो के बुक को कर दिया है बी यू सीच बुक बुच मेक को हुआ है मेश मेश फिर डीप डी डवल एप को तीएफ तीप गुट को गुट डव डी ओवी डव को तव ती आ यू बी फिर डीड D-E-E-D, D-E-D, D-E-T, T-E-T, Yoke, Y-O-K-E, J-O-C-H, फिर D-E-E-P, T-I-E-F, और S-H-E-E-P, S-C-H-A-F, फिर F-O-O-T, F-O-T को F-I-J-S-S, और L-E-T को L-A-S-S-E-N-A-D, ठीक है, तो इसको आप लिख के याद कर लिजेगा, अगला प्रशन है, वर्नर नियम, स्वराघात के कारण ध्वनी परिवर्तन होता है, इस नियम के प्रवर्तक है, वर्नर, व्याख्या देख लेते हैं, स्वराघात के का अगला प्रशन होता है, इस नियम के प्रवर्तक वर्नर है, मूल भारोपिय संस्कृत तथा गाथी की तुलना के संदर्व में वर्नर का सुझाव है, यदि मूल भारोपिय ध्वनी सव से ठीक पहले उदात्त स्वर स्वराघात हो, तभी वह गाथी में स्वराघात रहेगी स्वर रहेगी, अनिता उसका विकास गाथी में रा के रूप में हो जाएगा, संस्कृत सब्द है इशनुशा, गाथी अंग्रेजी में होगा इस नोरू, तो यह पूछ सकता है इसनुशा हो जाएगा इस नोरू, ठिक? तो मित्रो इस प्रकार भाषा विज्ञान के जितने भी प्रशन थे, वो हम सॉल्व कर चुके हैं, तो आप इस वीडियो को देखिए, इस वीडियो को देखिएगा, तो कौपी पे जितनी चीजे नोट करने वाली हैं, उसको नोट करके जरूर लिखिए, उसको याद करिए अगर आप इतना भी याद कर लेते हैं, तो निश्चित रूप से आपको इन ही में से नय प्रश्न मिल जाएंगे, तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद, नमा संस्कृता है